Hey guys, what's up? So, आज के टाइम में भी बहुत से लड़कों को ये लगता है कि हमें स्टाइलिस दिखने के लिए, हमें गुड़ लुकिंग दिखने के लिए हमें बहुत ज़ादा कपलों की और बहुत ज़ादा पैसों की जरुवत है कम पैसे में हम गुड़ लुकिंग नहीं दिख सकते और ये एक बहुती गलस सोच है क्योंकि अगर आप फैशन और स्टाइलिंग को लेकर सच में बहुती पैसनेट हो अगर आपको फैशन की नॉलेज है तो आप 300-400 वाले टीशेट में भी गुड़ लुकिंग दिखोगे इसी तर अगर आप फैशन और स्टाइलिंग को लेकर पैसनेट नहीं हो अगर आपको फैशन की नॉलेज नहीं है तो आप 1400-500 वाले ब्रैंडेट टीशेट में भी छपड़ी लगोगे इसले ये चीज अपने दिमाग से निकाल दो कि आपको गुड लुकिंग दिखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा पैसे और बहुत ज़्यादा कपडो की जरूइत है आपको good looking दिखने के लिए सिर्फ कुछी कपड़ों की जरुवत है और वो भी budget में इसलिए आज मैं आपको 10 ऐसे कपड़े बताऊंगा जो हर brown moon day के पास होने ही चाहिए क्योंकि ये 10 कपड़े बहुत ही versatile है आप इनके साथ बहुत सारे outfit कर सकते हो और आप good looking भी दिखोगे और वो भी budget में उससे पहले अगर आप love duck की ये पहली वीडियो देख रहे हो तो एक चीज़ मैं आपको बता दू कि मैं वीडियो सिर्फ उन भाईयों के लिए बनाता हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन में पहला कपड़ा है एक black jeans वैसे तो market में बहुत तरह के jeans मिलते हैं बट अगर आप मुझे से पुछो कि मुझे कोई एक ऐसा jeans बताओ जिसे मैं किसी भी कपड़े के साथ पहन सकूँ तो वो है black jeans black jeans है जिसे आप आँख बंद करके किसी भी कपड़ों के साथ पहन सकते हो यह हर कपड़े के साथ अच्छा लगता है इसलिए एक black jeans आपके पास होना ही चाहिए बट black jeans लेते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना कि black jeans दो तरह के होते हैं एक होता है faded black jeans और एक होता है jet black jeans faded black jeans का color तो black होता है बट उसमें थोड़ा white which shade रहता है जिसके वह जिन्स दिखने में उतना खास नहीं लगता बट jet black jeans का colour purely black होता है जिसके वह tv जिन्स दिखने में एकदम बवाल लगता है इसलिए हमैसा jet black jeans ही लेना दूसरा कपड़ा है एक plain solid black T-shirt अब T-shirt में भी और भी बहुत सारे colors के T-shirt है जो हमारे उपर अच्छे लगते हैं जो मैंने आपको मेरे T-shirt वाले वीडियो में बताया था बट जो color का T-shirt आपको सबसे पहले लेना चाहिए जो आपके पास होना ही चाहिए वो है एक plain black T-shirt जिसमें ना कोई design हो और ना कोई लिखावट हो एकदम plain black T-shirt क्योंकि black jeans की तरह एक plain black T-shirt भी बहुत versatile होता है इसके साथ भी आप बहुत सारे outfit कर सकते हो इसको आप एक normal T-shirt की तरह पैन सकते हो इसके ओपर आप layering कर सकते हो और इसको in करके एक semi formal वाला look भी कर सकते हो और plain black T-shirt आप चाहो तो half sleeve वाला भी ले सकते हो या full sleeve वाला भी ले सकते हो बट अगर आप full sleeve वाला plain black T-shirt लोगे तो इसमें आपको एक advantage जादा मिलेगा वो ये है कि इससे आपके हाथों को थोरी गर्मी जरूर लगेगी बट ये आपके हाथों को धुप से tan होने से भी बचाहेगी और T-shirt से याद आया बहुत जल्द Indian market में आपके भाई का भी clothing brand launch होने वाला है जिसको लेकर बहुत दिनों से काम चल रही है तो अगर आप T-shirt लेने का सोच रहे थे तो कुछ दिन रुख जाओ क्योंकि next month के last week तक अपना clothing brand भी Indian market में launch हो जाएगा और हमारा पहला clothing item T-shirt ही रहेगा और इसी तरह से अगर आप लोग का support रहा तो हमारी brand भी Indian market में तभाई मचाएगी तीसरा कपड़ा है एक check shirt अब shirts भी बहुत तरह के होते हैं बट आप पहले check shirt ही लेना क्योंकि बाकी तरह के shirts के मुकाबले check shirt जादा versatile होते हैं आप इसके साथ different outfit कर सकते हो आप इसको normal तरीके से भी पैयन सकते हो एक होता है single stripe वाला check shirt और एक होता है double या triple stripe वाला check shirt तो आप हमेशा double या triple stripe वाला check shirt ही लेना क्योंकि ये हमारे उपर ज्यादा अच्छा लगता है और check shirt darker color वाले लेना है light color वाले मत लेना चौथा कपड़ा है एक grey color का चीनो अब पहले मैं आपको black color का चीनो बताने वाला था बट formal outfit को छोड़कर black color की चीनो की जगा अब black jeans भी पैयन सकते हो इसलिए मैंने आपको black color का चीनो नहीं बताया आप grey color का चीनो लेना क्योंकि grey color का चीनो भी black color की चीनो की तरह बहुत versatile होता है grey color के चीनो के साथ आप formal look भी कर सकते हो semi formal look भी कर सकते हो और casual look भी कर सकते हो और इसके साथ आप almost बहुत सारे outfit कर सकते हो पांसवा कपड़ा जो हर brown Monday के पास होनी चाहिए वह है एक plain hoodie क्योंकि आपको तो पता ही है कि winter में hoodie कितना stylish लगता है इसलिए एक hoodie तो आपके पास होना ही चाहिए बट hoodie दो तरह की मिलती है एक होती है chain वाली hoodie और एक होती है without chain वाली hoodie तो आप पहले chain वाली hoodie लेना क्योंकि chain वाली hoodie ज्यादा versatile होती है इसे आप chain लगा कर एक hoodie की तरह भी पैन सकते हो और chain खोलकर इसे आप एक jacket की तरह भी पहन सकते हो इसलिए पहले chain वाले hoodie लेना और जो color की hoodie आपको सबसे पहले लेनी चाहिए वो है black color की hoodie 6th कपड़ा है एक cotton वाला track pant अब देखो आपको अपने महले अपने area में भी stylish दिखना है ना वो बहुत ही unstylish लगता है हमारे उपर इसलिए आप अपने area में half pant pant के मत घुमना एक cotton वाला track pant pant के घुमना ये आपको stylish दिखाएगी और इस pant को आप अपने area के साथ साथ जिम में भी पहन सकते हो 7th कपड़ा है एक denim jacket आप जो कलर के denim jacket हमारे उपर अच्छे लगते हैं वो है blue, black, maroon और olive green बट इन में से जो कलर का denim jacket आपको सबसे पहला लेना चाहिए वो है blue color का denim jacket क्योंकि blue denim jacket को आप किसी भी कपड़े के साथ पहन सकते हो इसलिए ये आपके पास होना ही चाहिए बट plain blue denim jacket लेना कोई अतरंगी design वाला blue denim jacket मत ले लेना आठवा कपड़ा है एक blazer party wears के लिए आपके पास एक blazer तो होना ही चाहिए क्योंकि आपको तो पता ही है कि parties वगरा में blazer कितना cool लगता है इसलिए एक blazer तो आपके पास होना ही चाहिए और मैं आपको recommend करूँगा कि आप gray color का blazer लेना क्योंकि black या navy blue color का blazer बहुत ही common हो चुका है आजकल हर दुसरा तिसा लड़का black या navy blue color का blazer पैन के ही parties वगरा में जाता है इसलिए बाकियों से हटके दिखने के लिए अप gray color का blazer लेना क्योंकि loafer formal outfit के साथ भी अच्छा लगता है semi formal outfit के साथ भी अच्छा लगता है और casual outfit के साथ भी अच्छा लगता है और सबसे पहले आप black color का ही loafer लेना क्योंकि black color का loafer easily किसी भी outfit के साथ match कर जाता है and finally दस्वा कपडा जो हर brown moon day के पास होनी चाहिए ये भी एक footwear है, वो है एक white sneaker, अब white shoe के बारे में मैं आपको क्या बता हूँ, आपको दो पता ही है कि white shoe कितना versatile होता है और कितना stylish लगता है दिखने में, white shoe को आप आंग बंद करके किसी भी outfit के साथ पहलो, formal, semi-formal, casual, आप अच्छे ही लगोगे, इसलिए एक white shoe तो आपके प purchase link मैंने नीचे description में डाल दिया है, आप link पे click करकर उसे खड़ी सकते हो, तो ये थी आज की video, वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को like कर देना, और अगर आप dark skin या साबले हो तो इस चानल को subscribe कर देना, और बगल में घंटे को भी दवा देना, और Instagram पे follow करना मत भूलना, दिपक शाओ official के नाम से है, link description में है, और इस वीडियो को जितना हो सके, उतना share करो, जिससे की हर dark skin या साबले लरकों की मदत हो सके, और अगर आपका कोई questions हो, तो comment जरूर करना, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए dark skin को अपनी कमजोरी नहीं, उसे अपना तक का दे बनाओ कर दो के लिए